ये लक्ष्मी पति कृष्ण इससे हमें क्या लाव होगा और अपने ही पुटम्दियों को मार कर हम किस प्रकार सुखी हो सकते हैं ये जनार्दन यद्यपी लोग से विरूद चित्त वाले ये लोग अपने परिवार को मारने या अपने मित्रों से द्रो करने में कोई दूश नहीं देखते किन्तु हम लोग जो परिवार के विनष्ट करने में अब राग देख सकते हैं ऐसे पाप कर्मों में क्यों प्रवृत्व हों कुल का नाश होने पर सनातन कुल परमपरा नश्ट हो जाती है और इस तरह शेश कुल भी अधर्म में प्रवृत्व हो जाता है ऐ गृष्ट जब कुल में अधर्म प्रमुख हो जाता है तो कुल की इस्तया दूशित हो जाती है और इस तिद्व के पतं से ऐ गृष्टी मंशी अवांचित संताने उत्पन होती है अवांचित संतानों की व्रत्वी से निश्चही परिवार के लिए तथा परिवारिक परंपरा को विनश्ट करने वारों के लिए नार की ये जीवन उत्पन होता है ऐसे पतित कुलों के बृष्टे गिर जाते हैं क्योंकि उन्हें जल तथा पिटदान देने की ग्रियाएं समाप्त हो जाती है जो लोग कुल परंपरा को विनश्ट करते हैं और इस तरह अवांचे संतानों को जन्म देते हैं उनके दुशकर्मों से समस्त प्रकार की सामुदाई योजनाएं तथा परिवारिक कल्यान कारे विनश्ट हो जाते हैं ये पजापालक कृष्ण मैंने गुरू परंपरा से सुना है कि जो लोग को धर्म का विनाश्ट करते हैं वे सदैव नरक में वास करते हैं ओ, कितने आश्टने की बाद हो कि हम सब जगन्य बाप कर्म करने के लिए उद्दित हो रहे हैं राज्य सुक भोगने की इच्छा से प्रित होकर हम अपने ही संबंधियों को मारने पर तुले हैं यदि शस्त धारी दखनाश्ट के पुत्र मुझ निहत्ते ततारण भुमी में प्रतिरोध ना करने वाले कुमारें तो यह मेरे लिए श्रयस्कर होगा संजय ने कहा युद्ध भुमी में इस प्रकार कहकर अर्जुन ने अपना धनुष्टता पान एक और रख दिया और शोक संतप्त चित्त से रदके आसन पर बैठ देए अध्याय दो गीता का साथ संजय ने कहा करुणा से व्याप शोक युद्ध अश्रुपुरित नेत्रवाले अर्जुन को देखकर मदुसुदन कृष्ण ने ये शब्द कहिए प्रगवान ने कहा ये अर्जुन तुम्हारे मन में यह कनमश आया कैसे यह उस मनुश्य के लिए तनुप्ती अनुपूर नहीं है जो जीवन के मूले को जानता हो इस से उच्छ लोग की नहीं अपितु अपयश्की प्राप्ती होती है ये प्रधापुत्र इस इन पुसंगता को प्राप्त मत हो यह तुम्हे शोभा नहीं देदी ये शत्रों के दमन करता लिए की शुप्ते दुर्बलता को त्याक कर युद्ध तीली खड़े हो अरजुन में कहा ये शत्रों गंता ये मदुसुदन मैं युद्ध भूमी में किस तरह भीश्म तथा द्रौन जैसे पूजनी अव्यक्तियों पर उलटकर बार चलाऊंगा ऐसे महापुर्शों को जो मेरे गुरु है उन्हें मार कर जीनी की अपेक्षा इस संसार में भीख मांग कर खाना अच्छा है भले ही वे संसारिक लाग के इचुपों किंटु हैं तो गुरुजनी यदि उनका वद होता है तो हमारे द्वारा भुग्य पत्त एक वस्तू उनके रक्त से सनी होगी है हम यह भी नहीं जानके कि हमारे लिए क्या शिष्ट है उनको जीतना या उनके द्वारा जीते जाना यदि हम जग्राश्ट के पुट्रों का वद होता है